नमस्काल दोस्तो, मेरा नाम है अक्ष्यपाल और सौगत करता हूँ मैं आप सभी का हमारे Photbrides, अक्ष्य पाल official में आज हम बात करने वाले हैं काम्याभी के रहसे के बारे में दोस्तो काम्याभी का वैसे तो कोई रहसे नहीं होता है बट कहीं न कहीं हम लाइफ में जब आगे बढ़ना चाहते हैं, हम काम्याब होना चाहते हैं, तो हम इसे कुछ लोग, हम इसे बहुत सारे लोग ये चाहते हैं कि हमें कोई काम्याबी का एक सूत्र मिल जाए, काम्याबी का एक मंत्र मिल जाए, काम्याबी का कोई रहस से ऐसा चल जाए जिससे हम जल्दी कामयाब हो जाएं तो दोस्तों मैं आज आपको इस कामयाबी के रहसे को एक छोटी सी कहानी के माध्यम से समझाना चाहूंगा दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आप से एक रिक्वेस्ट करूंगा आपने अगर हमारे यूट्यूब चैनल क अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज अभी सब्सक्राइब कर ले प्लस में साथ वाले बैल आइकन को भी प्रेस कर दें और आल पर क्लिक कर दें ताकि आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके राइट तो चलिए दोस्तों लाकात एक सादू जी से होती है सादू जी के पास जाकर वो व्यक्ति बोलता है सादू जी सादू जी मुझे आप से बहुत जरूरी बात पूछनी है सादू जी बोलते हैं बताईए बेटा क्या पूछना है आपको व्यक्ति बोलता है कि सादू जी मुझे काम्याबी का एक रहस से बता दो जिससे की मैं जल्दी कामयब हो सको सादू जी ने बोला बेटा जरूर बताता हूं मैं आपको सादू जी उस व्यक्ति को उस जंगल के पास एक नदी बह रही थी उसके सास लेके चल पड़े और नदी के अंदर नीचे धीरे धीरे उतरने लगे जब सादू जी उस व्यक्ति को लेकर नदी में उतर रहे थे तो धीरे धीरे पानी उस व्यक्ति के पैरों तक आया फिर थोड़ा और आगे बड़े तो पानी उसकी कमर तक आ गया फिर सादू जी थोड़ा और आगे बड़े उस व्यक्ति को लेकर तो पानी उसकी गर्दन तक आ गया उस वक्त सादू जी ने उस व्यक्ति की गर्दन को पकड़ा और नदी के अंदर डुबो दिया और दोस्तो तब तक नहीं निकाला जब तक उस व्यक्ति का शरीर नीला ना पढ़ जए दोस्तो साधू ऐसी करते रहे डोगोई रहे और वो व्यक्ति सांस लेने के लिए तरपता रहा उस व्यक्ति की सांसे जाने लगे जब उस व्यक्ति का शरीर नीला पढ़ गया सादू जी ने उस वक्ती को बहार निगाला और उस वक्ती से एक सवाल किया कि बेटा जब आप पानी के अंदर थे तो सबसे ज़्यादा आप किस चीज को चाह रहे थे सबसे ज़्यादा आपको क्या चीज की जरूरत थी उस वक्ती ने बोला सादू जी मुझे सबसे ज़्यादा उस वक्त जरूरत थी तो मेरी सांसों की मैं सांसों को चाह रहा था मेरी सांसे जा रही थी तो दोस्तों उस वक्त सादू जी ने एक सुन्दर सा जवाब दिया सादू जी ने बोला बेटा यही तो है काम्याबी का एक रहस है क्योंकि जब आप पानी के अंदर थे तब आपको सबसे ज़्यादा जो सबसे पहले आपको जो जरूरत थी वो थी सांस लेने की आपकी सांसे जा रहे थी जब आप काम्याब होते हो जब आप कामयाब होने रास्ते पे चल रहे होते हो तो सबसे ज़्यादा जो आपको जरूरी होती है वो आपको कामयाब होना कामयाबी जब आपकी चाहत बन जाती है कामयाबी जब आपकी मजबूरी बन जाती है तब दोस्तों आपको काम अब होने से कोई नहीं रोक सकता तो आशा करते हैं दोस्तों कहानी आपको पसंद आई हो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करों कमेंट करके हमें बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करें आगे वीडियो को शेर करें तो तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो के अंदर